सब्सक्राइब करें मारे यूट्यूब उनिक एजूकेशन चैनल को और इस यूट्यूब के वैल आइक्ट में क्लिक करें और आल नोटिउस में क्लिक करें और ऐसी टेक्नोंची वीडियो देख लेंगे सबसे पहले ठाइंकि फ्रेंड मेरा नाम कमल कुमार है और आप देख रहे हैं यूनिक एजूकेशन चैनल तो आज की वीडियो हम सिखेंगे कैसे हम इनफॉर्मेशन गैदर करें इस टूल की मदद से इसका नाम है ओडबलू स्कैन पैकेज हम इस पैकेज को स्टॉल करेंगे अपने टर्मक्स अप्लिकेशन म करना है जैसे ही अम स्टार्मक्स अप्लिकेशन को अपने करते हैं तो पहले हमें अपने पैकेज को अपडेट एंड अप्ग्रेट करना होता है तो आप कैसे करेंगे इसको आप कमांड लिखने हैं आपको एपीटी अपग्रेड अपडेट एंड एपीटी अप्ग्रेड य तो फ्रेंड देखिए अपडेट एंड अपडेट हो गया हमारे अब इसे टैक्स को क्लियर करते हैं कमाड लिखते हैं के लिए अब आपको पैगे इस्टोल करना है पी-एस-प इस्टोल करना है तो पी-पी-क-जी इंस्टोल पी-एच-प कि वाई पर्मिशन देंगे वाई टाइप कर गए होने लग गया इस्टोलिंग हो रही है को समय लगेगा आपकी इंटरनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है कि आपकी स्पीड कि नहीं आरे की पेसेंस नहरे रखें आपके स्टोल हो जाएगा प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी स्टार्ट प्रोसेसिंग प्रोसे हमारे पैकेज इस्टॉल हो गया क्लियर करते हैं स्क्रीन को इसके अब आपको गिट पैकेज इस्टॉल करना होगा क्यूंकि इसकी विजस्ति काम करेंगा नहीं तो बर्क नहीं करेंगा तो पीकेजी इंस्टॉल गिट इस्टॉल करने है देखिए इस्टॉल होना शुरू होगे इस्टॉल पाकिशन स्टॉल हो गया है इस्टॉल हो गया है इस्टॉल हो गया है इसे ही लिए कर देते हैं अब आपको एक लिंक लिखना होगा इस पर मैं आप लिखके देखा था हूं सिद्धे इस लिख देता हूं इसको टाइप कर सकते हैं वैसे यहां भी देखा रहे हूं git clone git clone https colon double slash git hub.com यह आपको लिखना है github.com फिर लिखना है slash slash पिर आपको लिखना है gmeye gmeye 98 slash owscan okay enter कर देना अभी cloning होना शुरू हो गई okay done done हो गया अब हम इसे ls करके देखते हैं जो हमारे जो टूल है इसमें अब इसे हम open करेंगा तो पहले आपको cd कमांड लिखने cd तो owscan करेंगे देखी अभी non executive mode में है अब इसे executive mode में करेंगे print और कमेंड लिखनी है तो चैंज हम executive mode में करने के लिए आपको लिखनी है देखना है जूना और इंटर कर देंगे एलेस करेंगे देखिए हमारा जो एग्शिक्यूटर में हो गया है अब इससे हमार रन करते है आपको लिखना है पी हईच पी ओडबलू स्कैन और डॉट पी एच पी ऐसी इसको करेंगे तो आपको एंटर करना है देखिए आप जो टूल है वह इस्टॉल हो गया और इनेबल हो गया अपन कर लिए अब यह कह रहा है एंटर वैप साइट टू स्कैन आपको इसी भी वैप साइट की इंफ्रोंच लिए चाहते तो आ dot example example dot com यह लिखता हूँ अब इसी करेंगे देखिए who is lookup करेंगे एरर बैलिदी जून ट्रेशर ट्रेस रोट port, port, scaling, graver, ip, geolocation, htd header यह सब ट्रेस्ट कर रहा है इस तरीका से इस तरीका से आप किसी भी साइट की अब इस पर चेक कर सकते हैं अब जीसे dns इसका एड्रस दिखा रहा है 98.184.216.34 इस तरीका एड्रस दिखा रहा है अब इसमें information ले सकते हैं तो any victim आपने देखा कैसे कैसे हम किसी भी पैप साइडिया किसी विक्टिम की information ले सकते हैं तो आई होप अगर आपको यह वीडियो पसंदा है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना भूले फ्रेंड और एससे वीडियो आते रहें ट्रेंड थैंकियो और दोस्तों के साथ सेयर करें ताकि इसको उनको भी यह जान करी मिल पाए